नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। <clears throat> दोस्तों, बाजार की बात करें तो बिल्कुल नॉर्मल ट्रेड कर रहे हैं, बिल्कुल फ्लैट टू पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में झूलते हुए दिख रहे हैं। हालांकि अभी ग्यारह बज के तैंतीस मिनट का समय हो रहा है जब ये वीडियो शूट कर रहा हूं मैं, एंड 17,765 लगभग 50 पॉइंट्स की डाउन साइड के साथ बाजार ट्रेड कर रहे हैं। एंड बैंक निफ्टी की बात करें तो यहाँ लगभग 227 पॉइंट्स की गिरावट है। वहीं अगर सेंसेक्स देखेंगे तो बिल्कुल फ्लैट टू पॉजिटिव है। अब ये बाजार में जो इस समय कामकाज हो रहा है दोस्तों, ये बिल्कुल आप ये समझ लीजिए सुस्ती वाला है। यहाँ पे कोई भी बड़ा निवेशक या फिर बड़ा ट्रेडर ज्यादा कैरी फॉरवर्ड करने की कोशिश नहीं करेगा, क्योंकि बाजार में आज के सेशन में इतना बड़ा इवेंट है कि आज आपको अमेरिका के बाजार हो सकता है हजार बारह सौ पॉइंट का मूव दिखाएं और उसी के चलते कल हम लोग भी एक बड़ा मूव देंगे। लेकिन इन सबके बाद क्या करना है, सबसे पहले नहीं, सबके बाद क्या करना चाहिए आपको, इसी के बारे में बात करूंगा। अच्छी चीजें सबसे पहले जानते हैं दोस्तों। कल के सेशन में अमेरिका के बाजार कहीं ना कहीं 300 पॉइंट्स गिरकर बंद हुए, लेकिन अगर आप नीचे से देखेंगे तो लगभग ये 250 पॉइंट्स ऊपर बंद हुए हैं। यानी कि लग एक टाइम पे कल के सेशन में 500 पॉइंट्स तक की डाउ जोन्स में गिरावट थी। अभी 313 पॉइंट्स गिरकर क्लोजिंग देते हुए दिखे डाउ जोन्स आपको, यानी कि लोअर एंड पे बंद हुए हैं। तो ये एक अच्छे संकेत हैं दोस्तों। अच्छे संकेत क्यों है? क्योंकि बाजार इवेंट से पहले हल्के हैं, ऑलमोस्ट अपने सपोर्ट पे 30,500 के। कल भी मैंने आप सभी के साथ वही लेवल शेयर करा था रात में। तो ये 30,500 के सपोर्ट में अगर बाजार आज के सेशन में इसके नीचे निकलता है और क्लोजिंग देता है तो बड़ी गिरावट की आपको कहीं ना कहीं उम्मीद करनी चाहिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं ऐसा है क्या जो मैं इतना ज्यादा आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूं। आज दोस्तों फेड की मीटिंग है जहां पे ब्याज दरें बढ़ेंगी, यानी रेट हाइक्स आने वाले हैं। अब इसका कितना इंपैक्ट पड़ेगा और हमारे इंडियन इक्विटी मार्केट पे कितना इंपैक्ट पड़ेगा, इसको समझिए। इन्फ्लेशन का डाटा जिस दिन बढ़ के आया था और कमेंट्री इस प्रकार की हुई कि जो हम 2023 में रेट कट्स करने स्टार्ट करते वो अभी हमें लग नहीं रहा कट करने वाले हैं, अभी और बढ़ेंगे ही। तो इसके बाद मार्केट में यानी अमेरिका के बाजार लगभग 1200-1300 पॉइंट क्रैश हुए सेम डे। निफ्टी भी लगभग 300 350 पॉइंट्स गैप डाउन ओपन हुई, लेकिन पूरा फ्लैट टू पॉजिटिव बंद हुई, पूरी रिकवरी हो गई हमारे बाजार में। हम लोग आउट परफॉर्म करते हुए दिख रहे हैं क्योंकि हमारे यहाँ प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम पूरी अमेरिका की है, लेकिन हम लोग रिएक्ट तो करेंगे ही थोड़ा बहुत। अब आज के सेशन में जो मेन है वो सुनिए दोस्तों। आज एनालिस्ट का ऐसा मानना है कि ब्याज दरें जो वो 75 बेसिस पॉइंट से बढ़ सकती हैं, ऐसा मानना है लगभग 80% एनालिस्ट का। अगर ऐसा ही होता है तो बाजार की एक्सपेक्टेशन के मुताबिक होगा और बाजार लोअर एंड पे है तो कहीं ना कहीं बाजार यहां से ज्यादा बड़ी गिरावट नहीं दिखाएगा, हो सकता है ऊपर आ जाए। और प्लस कमेंट्री बहुत इंपॉर्टेंट होगी। 75 बेसिस पॉइंट के रेट हाइक्स के बाद अगर जेरोम पॉवेल साहब कहते हैं कि भाई आगे चलकर और एग्रेसिवली रेट हाइक्स आएंगे, अभी हम लोग दिक्कत में हैं और मान लीजिए इन्फ्लेशन अभी काबू में आता नहीं दिख रहा है और भी करना पड़ेगा, हो सकता है ग्रोथ स्लो हो जाए, तो बाजार की बैंड बज जाएगी, यानी कमेंट्री नेगेटिव और 75 बेसिस पॉइंट से भी कटौती हुई तो बैंड बज जाएगी। दूसरा, जो केवल 20% एनालिस्ट मान रहे हैं कि 1% तक के रेट हाइक्स हो सकते हैं, यानी कि 100 बेसिस पॉइंट्स के भी रेट हाइक्स हो सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो पहले तो ये खुद में ही बहुत बड़ा नेगेटिव हो जाएगा कि भाई 1% तक के रेट हाइक्स आ रहे हैं, तो ये इतिहास में मतलब पहली बार ही आप मान लीजिए इतना बड़ा, तो बहुत बड़ा रेट हाइक हो जाएगा। इससे बाजार अपने आप में काफी ज्यादा डर जाएंगे और गिरेंगे बुरी तरीके से। लेकिन अगर 1% के रेट हाइक के बाद कमेंट्री आती है कि ये हो गया, अब, अब जरूरत नहीं पड़ेगी, तो बाजार में अच्छा मूव हो जाएगा। अगर वहीं रेट हाइक्स भी ज्यादा, कमेंट्री भी नेगेटिव, तो बाजार बहुत बुरी तरह गिरने वाला है। एक्सपेक्टेशन जो आपको करनी चाहिए वो ये 75 बेसिस पॉइंट्स के रेट हाइक्स आ सकते हैं और कमेंट्री जो वो न्यूट्रल साइड पे रह सकती है। दैट मींस बाजार के अकॉर्डिंग ही, और बाजार ऑलरेडी लोअर एंड पे अमेरिका का, तो ये एक सपोर्ट की बात है, ठीक है। अब होप आपको सब कुछ क्लियरली समझ में आ गया होगा। अब आप मेरे से पूछें तो करें क्या, तो वो मैं नहीं बता पाऊंगा। क्यों? क्योंकि ये बियॉन्ड एक्सपेक्टेशंस है, बियॉन्ड मतलब आप सोच ही नहीं सकते ना कि अगला बंदा क्या बोलेगा, आप जज नहीं कर सकते क्या बोलेंगे। लेकिन जो लग रहा है वो मैंने आपको बताया 75 बेसिस पॉइंट और कमेंट्री न्यूट्रल। अगर ऐसा होता है तो जो अमेरिका के बाजार तीस सात सौ पे क्लोजिंग देते हुए दिखे, वहीं दो सौ चार सौ पॉइंट की मूव देके फ्लैट हो जाएंगे। लेकिन अगर नेगेटिव हो जाता है बहुत ज्यादा, हम वॉस्ट लेके चलते हैं, मान लीजिए अमेरिका के बाजार 1000 पॉइंट क्रैश हो जाते हैं तो निफ्टी में भी 200-300 पॉइंट के क्रैश होगा, लेकिन हमारे लिए वो होगी बाइंग अपॉर्चुनिटी, क्योंकि प्रॉब्लम उनकी है। और सेकंड थिंग, हमारे बाजार में भी रेट हाइक्स होंगे बट इतने कुछ दिख नहीं रहे हैं, लेकिन वहां इतने ज्यादा हो गए तो हमारे में भी आएंगे थोड़ा बहुत रुपए को मजबूत बनाने के लिए, ठीक है। तो ओवरऑल हमारे यहाँ कोई भी ना स्लो ग्रोथ स्लो की उम्मीद हो रही है ना कुछ भी, मतलब सब कुछ हमारे यहाँ नॉर्मल है एंड न्यूट्रल है। तो आपको अगर मार्केट गिरती है तो वहां खरीदारी करने के मौके ढूंढने चाहिए। कौन से स्टॉक में ढूंढने चाहिए उसके लिए मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा, अगर ऐसा कुछ होता है तो शाम तक हमारे चैनल पे डेफिनेटली बने रहना। तो ये मेरी वीडियो होप आपको समझ में और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.